हिमाचल चुनाव को लेकर के अक्सर थोड़ी चर्चा देश भर में कम होती है। पहाड़ी राज्य है, कम सीटें आती हैं, लेकिन इस बार के चुनाव खास हैं। एक बहुत बड़ी हाईलाइट है इस चुनाव की, वो है प्रधानमंत्री मोदी का एक फ़ोन कॉल। प्रधानमंत्री मोदी का एक फ़ोन कॉल गया उनके एक पुराने साथी जो हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त, Kripal Parmar, जो BJP के पूर्व सांसद हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने कृपाल जी को फोन किया, वो वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत वायरल है। कांग्रेस उसको लेकर के मोदी जी से लेकर BJP को घेर रही है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि आप नॉमिनेशन विड्रॉ कर लीजिए। Kripal Parmar टिकट ना मिलने के बाद BJP से हिमाचल की Fatehpur सीट से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं और ऐसे कई बागी पूर्व विधायक हैं, मौजूदा विधायक हैं जो चुनाव में हैं। तो प्रधानमंत्री मोदी ने अपने पुराने साथी को मनाने के लिए फोन किया। प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा कि आ, आ, मोदी जी, परमार जी ने बोला कि मोदी जी मैं मेरी बात सुन लीजिए। मोदी जी ने कहा कि मैं कुछ नहीं सुनूंगा, मेरा तुम पर हक है, मैं कुछ नहीं सुनूंगा। परमार जी ने बोला हक तो मेरा भी है मोदी जी, मेरा तुम पर हक है, नहीं चलेगा ये। परमार जी ने बोला कि मोदी जी, नड्डा जी ने मुझे जलील किया है पंद्रह साल। मोदी जी ने कहा सुन लीजिए, अगर तुम्हारी जिंदगी में मोदी का कोई रोल है तो परमार जी बोलते हैं बहुत रोल है। फिर मोदी जी बोलते हैं मैंने तुम्हें जो फोन किया है उस फोन की कीमत कम मत आंकना। परमार जी कहते हैं कम नहीं आंक रहा हूं, ये फोन मेरे लिए भगवान का आदेश है। तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने फोन किया कृपाल जी को कि वो चुनाव से विड्रॉ कर लें, चुनाव ना लड़ें। अब Kripal Parmar जी हमारे साथ Exclusive बात करने के लिए मौजूद हैं। तो क्या प्रधानमंत्री मोदी जी का कॉल असल में आया था? पहले तो उसकी पुष्टि कर लेते हैं। कृपाल जी, बहुत लोग कह रहे हैं कि ये वीडियो फेक है, गलत है। आप बताइए, क्या प्रधानमंत्री मोदी जी ने आपको फोन किया था?
जी हाँ,
किस तारीख को?
थर्टीथ को, तीस तारीख को।
तीस तारीख। पहले तो बाकी चीजों में आएंगे, प्रधानमंत्री मोदी जी से रिश्ता कितना पुराना है आपका?
मेरा कोई पच्चीस साल का।
हम्म।
जब वो Himachal Pradesh के प्रभारी थे उस वक्त मैं Himachal Pradesh का महामंत्री था, तो हम लोग काफ़ी हमने उनको ट्रैवल किया, जो प्रवास जाते थे तो हम कई बार उनके साथ रहते थे। तो मेरा उनके साथ पारिवारिक रिश्ता है, वो मेरे बड़े बुजुर्गों के समान हैं और बड़े बुजुर्ग भी नहीं, मैं तो उनको देवतुल्य मानता हूँ, इसलिए मैंने कहा कि ये भगवान का आदेश है।
अच्छा, आपने तो ये फ़ोन कॉल की पुष्टि कर रहे हैं Kripal Parmar साहब, जो पूर्व सांसद भी हैं BJP के। आप मोदी जी के इतने घनिष्ठ हैं, सब जानते हैं, हिमाचल तो सब जानते ही हैं।
जी।
अब पहले तो ये बताइए कि मोदी जी ने फोन किया, उसके बाद आपने जो निर्दलीय चुनाव लड़ रहे थे बागी होके, आप घर बैठ गए हैं कि चुनाव लड़ रहे हैं?
नहीं नहीं, मैं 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 लड़ रहा हूँ क्योंकि परिस्थितियाँ ऐसी पैदा कर दी थी मैंने उस दिन मोदी जी को भी कहा कि अगर आपका ये कॉल एक दिन पहले आ जाता, क्योंकि उनतीस को विड्रॉल थी तीन बजे तक, अगर तीन बजने को पाँच मिनट पे भी आ जाता तो मैं उनकी बात पूरी भी ना सुनता, मैं कहता जी हो गया और मैं विड्रॉ कर लेता। लेकिन उन्होंने कहा कि मुझे आज बताया गया। उस वक्त मेरा बैलेट पे नाम आ चुका था, विड्रॉल का समय खत्म हो चुका था। अगर मैं चुनाव से हट जाता तो मेरे नाम पे अगर 10-20 वोट पड़ जाते तो सारी जिंदगी के लिए मेरे लिए कलंक साबित होता।
तो फिर आपने कहा कि लड़ी लो फिर।
नहीं लड़ी लो, मेरे पास चारा कोई नहीं था कि अगर वो पहले मेरे को कॉल आ जाती तो निश्चित रूप से एक सेकंड भी ना लगाता मैं विड्रॉ करने में, किसी को ना पूछता, मैं विड्रॉ कर जाता। लेकिन उनको भी बाद में बताया गया, तो ये भी मेरे खिलाफ साजिश है कि ऐसी परिस्थिति पैदा कर दो कि इसको बिल्कुल ही खत्म कर दो। और ये मेरे साथ पिछले कई सालों से हो रहा था, और खास करके जब 2017 में मेरे को टिकट मिला उसके बाद तो जलालत की प्रकाष्ठा हो गई कि मैं कैसे जी रहा था और कैसे मैं मर मर के जी रहा था।
तो आप
ये मैं
तो आप आपने पार्टी मतलब आप अभी प्रचार कर रहे हैं अपने चुनाव के लिए? बताइए दर्शक।
हाँ, प्रचार कर रहे हैं, मैं मैं फाइट में हूँ।
हम्म।
BJP का जो ऑफिशियल कैंडिडेट है वो फाइट में नहीं है, हमारा और कांग्रेस का मुकाबला है।
कांग्रेस का कांग्रेस का मुकाबला है।
जी।
आपकी इतनी बेइज्जती किसने की? आप किससे इतने ज्यादा आहत हैं? ये कौन लोग हैं? आपने बोला कि ये लोग मुझे मेरा जीना मुश्किल कर दिया, इन लोगों ने मेरे खिलाफ साजिश की, ये कौन लोग हैं?
नहीं देखो ना, प्रदेश स्तर पे तो दो तीन लोग हैं, लेकिन जब सारा मामला जाता था तो नड्डा जी के पास जाता था। नड्डा जी मेरे बचपन के साथी हैं, हम यूनिवर्सिटी में इकट्ठे पढ़े हैं, चार साल हम एक सेक्शन में, एक फ्लोर पे, एक हॉस्टल में, साथ वाले कमरों में रहे हैं। और 2017 में जो टिकट मिलने के बाद वो पता नहीं क्या हुआ कि मेरे दोस्त ही सारे दुश्मन हो गए।
हम्म।
2017 में एक Rebel को खड़ा किया यहाँ पे, उसकी उसको फंडिंग की गई, स्टेट प्रेसिडेंट आके उसको खड़ा होने के लिए प्रेरित कर गया और फंडिंग कर गया। मैंने ये बात जब हाई कमांड के सामने रखी तो उस पर कुछ नहीं हुआ। मेरा मजाक उड़ाया जाने लगा कि तुम्हारे फैसले तो ऊपर होते हैं। इस सरकार में जो सत्ताधारी लोग थे, मुख्यमंत्री से लेकर मंत्रिमंडल तक, वो सारे मेरे समकालीन थे, मेरे समकक्ष थे।
हम्म। हम्म।
लेकिन मैं चुनाव 1200 वोटों से हार गया तो इसका इतना फर्क पड़ गया कि मैं इस सरकार में किसी बोर्ड कॉरपोरेशन का मेंबर तक नहीं हूं।
हम्म। आपने टिकट मांगा था इस बार, मांग ही रहे थे?
नहीं, पीछे जो मेरे जिनसे मैं हारा था, जो आदरणीय सुजान सिंह पठानिया जो जो कांग्रेस के एमएलए थे, उनका पिछले साल देहांत हो गया था। पिछले साल उपचुनाव हुआ, उपचुनाव में उसी बलदेव ठाकुर को जो मेरे खिलाफ लड़ा था उसको पार्टी में लाके टिकट दे दिया।
अच्छा, तो आपको नहीं दिया।
हाँ, मेरे को नहीं दिया। फिर नड्डा जी ने मेरे से बात की कि नहीं तुम्हें चुनाव नहीं लड़ना है, मैंने चुनाव नहीं लड़ा। फिर फिर मुख्यमंत्री जी आए, यहाँ से मुझे हेलीकॉप्टर में बिठा के ले गए कि आपका पूरा मान सम्मान होगा, आप ये करेंगे वो करेंगे। आ, तो मैंने कोई विरोध नहीं किया, मैंने कोई प्रेस स्टेटमेंट नहीं दिया। लेकिन जैसे ही चुनाव खत्म हुआ, चार जीरो का रिजल्ट आया और मुझे एक पार्टी ऑफिस से फ़ोन कॉल आता है कि जो चौबीस तारीख को पदाधिकारियों की बैठक होने वाली उसमें आप नहीं आएंगे। तो मैंने उसको पूछा भी क्यों नहीं आएंगे, कि जी ये ऊपर से आदेश है। मैं किसने कहा? स्टेट प्रेसिडेंट ने। तो मैंने स्टेट प्रेसिडेंट को पूछा तो उसने कहा जी आपको इस बैठक में नहीं आना। तो मैंने कहा जी कि आप मुझे पद से हटा सकते हैं, ये आपका विशेषाधिकार है, लेकिन पद पे रहते हुए मुझे मीटिंग से नहीं रोक सकते।
हम्म।
अगर मैं मीटिंग में, अगर मैं पदाधिकारी हूं तो मैं पदाधिकारी की मीटिंग में आऊंगा, अगर आप मुझे रोकते हैं तो फिर जेल इस्तीफा।
हम्म।
मैंने एक लाइन का इस्तीफा उनको भेज दिया। फिर बवाल मचा, फिर नड्डा जी बीच में आए।
फिर नड्डा जी ने आपको रोका नहीं इस बार जब आपने भर दिया? जब पहले तो पता, नड्डा जी को तो पता ही था कि आप लड़ने वाले।
नड्डा जी को पता, नड्डा जी को तो मैंने पहले बोल दिया था कि आप टिकट नहीं दोगे मैं चुनाव लड़ूंगा।
हम्म।
जब मुझे बताओ कि क्यों, क्यों नहीं,
हम्म। तो अब आप चुनाव लड़ रहे हैं और आप कह रहे हैं BJP की तो लड़ाई, लड़ाई में ही नहीं है,
नहीं है लड़ाई में। वो वो इतना बदनाम आदमी है कि जहां गांव में जाते हैं कोई ना कोई उसका शिकार मिल जाता है, उसका विक्टिम मिल जाता है।
तो ये बताइए परमार साहब, अगर मान लीजिए कल अभी तो नतीजे नहीं आए, आप चुनाव जीत जाते हैं, आप लड़ रहे हैं, तैयारी से लड़ रहे हैं, पूरा जोर लगा रहे हैं, प्रधानमंत्री मोदी का कॉल भी आया, आपने बताया कि फिर आप लड़ रहे हैं तो लड़ ही ले, आ-, आप जीत जाते हैं, फिर जीतने के बाद किसका समर्थन करेंगे?
निश्चित रूप से BJP का, मैं मोदी जी के लिए, विचारधारा के लिए।
मोदी जी के लिए।
चालीस साल जिंदगी का टू थर्ड होता है।
हम्म। लेकिन आप बहुत जबरदस्त आदमी हैं, प्रधानमंत्री मोदी के कॉल आने के बाद चुनाव भी, मतलब आप लड़ रहे हैं, घर बैठ जाता आदमी, कमरे में बंद हो जाता आदमी, प्रचार करता है कि मुझे वोट मत देना, और आप लड़ रहे हैं अच्छे से, तो ये भी आपकी एक
शुक्ला जी, आप कल्पना करके देखिए कि चालीस बतालीस साल में जिस आदमी ने कुछ नहीं मांगा, जो मिल गया तो मिल गया, नहीं मिला तो नहीं मिला, जिस आदमी ने कोई विवाद नहीं खड़ा किया, जिस पर कोई आरोप नहीं है, शांति से शालीनता से पार्टी का काम करता है, पच्चीस साल से लगातार प्रदेश का पदाधिकारी है, राज्यसभा का सांसद रहा है, वहां भी परफॉर्म करके दिया है, पार्टी की बड़ी बड़ी रैलियों को आयोजन किया है, जो भी काम एक कार्यकर्ता को करना होता किया है।
हम्म, हम्म, हम्म,
अगर मैं इस हालत में पहुंचा हूं तो आप मेरे दिल की चोट को समझिए ना कि मुझे मुझे इतना मारा गया कि मेरा एहसास खत्म हो गया और जब मेरे भगवान की कॉल आई तो मैं उसको जवाब देने के काबिल नहीं रहा था।
हम्म, समझ गया मैं। तो आपकी समस्या नड्डा जी से ज्यादा है। ठीक, भगवान यानी मोदी जी की कॉल आई तो जवाब देने के काबिल नहीं। अभी भी देखिए मोदी जी की तस्वीर वहाँ लगी हुई है आपके घर में, मोदी जी से आप हाथ मिला रहे हैं, तो वो तस्वीर दिखाइए मान लीजिए, वो जो तस्वीर लगी हुई है वहाँ पर, अभी मोदी जी के साथ फोटो लगा रखी है, भले ही आप उनकी पार्टी के खिलाफ लड़ रहे हैं, तो आपके संबंध मोदी जी से। तो फिलहाल हमने Kripal Parmar जी से बात की, उन्होंने अपनी सारी बात रखी कि जो ऑडियो वायरल हो रहा है वो, वो है। अच्छा ठीक है, आ, मनु सिंघवी साहब ये कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी को कोई काम नहीं है और बड़ी बदनामी भी हो रही है। वैसे ये मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट का उल्लंघन भी है सर, प्रधानमंत्री पद के।
नहीं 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 नहीं
नहीं नहीं सर, प्रधानमंत्री पद पर रह करके आप किसी को, आप संवैधानिक पद पर रह करके किसी, किसी कैंडिडेट को फोन नहीं कर सकते हैं आप विड्रॉ करने के लिए, मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट का उल्लंघन है।
नहीं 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 ऐसा है कि उन्होंने किसी कैंडिडेट को फ़ोन नहीं किया है, उन्होंने Kripal Parmar को फ़ोन किया है।
नहीं है? हम्म। अरे सर आप जज्बाती हो रहे हैं, मैं आपको
नहीं, जज्बाती नहीं हो रहे, मैं मैं टेक्निकल और लीगल जवाब दे रहा हूँ आपको।
अच्छा
उन्होंने अपने संबंधों के आधार पे फ़ोन किया है, उन्होंने उनका जो मेरे पे हक है उसके कारण फ़ोन किया है।
चलिए ठीक है, ठीक है।
अगर आप कहेंगे कि उनका हक है तो तुम चुनाव क्यों लड़ रहे हो?
तो कांग्रेस तो कह रही है बागियों को प्रधानमंत्री का काम नहीं है बागियों बनाना।
नहीं नहीं नहीं, बाकी किसी किसी को फ़ोन नहीं किया उन्होंने, मुझे फ़ोन किया क्योंकि उनका मेरे पे अधिकार था, उनका हक था और यही बात उन्होंने कही है।
ठीक है,
जो कांग्रेस के लोग कह रहे हैं कि वो डरा रहे हैं, ये कर रहे हैं, उनका अधिकार था। और मैं आपको तथ्य दे सकता हूं कि मेरे उनके रिलेशन कैसे हैं, है?
ठीक है, समझ रहा हूँ, वो होंगे जाहिर से, उन्होंने भी अधिकार से बोला है।
और अगर मैं चुनाव अगर मैं चुनाव लड़ रहा हूं तो उन्होंने जो किया वो बुजुर्गों का हक था और मैं जो कर रहा हूं वो बच्चों का हक है।
ठीक है, खैर Kripal Parmar साहब इतने साल सीजन पॉलिटिशियन है, वैसे जो हमारा अनुभव है उसके मुताबिक <laughs> Kripal Parmar साहब की जगह कोई और होता, प्रधानमंत्री मोदी का फोन आता तो कमरा बंद कर लेता और प्रचार करता कि मैं वोट नहीं मांगूंगा, मुझे वोट मत दीजिए। लेकिन कृपाल, Kripal Parmar साहब सांसद रहे हैं, उनकी अपनी आ, संवेदनाएं हैं, उनका अपना यहाँ पर परिस्थितियां हैं और वो चुनाव लड़ रहे हैं और कह रहे हैं कि वो चुनाव जीत करके आएंगे। तो ये हिमाचल चुनाव की सबसे बड़ी हाईलाइट Kripal Parmar जी और प्रधानमंत्री मोदी का वो फ़ोन कॉल बन गया है, जिसको लेकर के तमाम आरोप प्रत्यारोप भी लग रहे हैं और राजनीति है, जायज है। सहयोगी अशोक माले के साथ Fatehpur से सौरभ शुक्ला, NDTV India.